राज्यमे और बाकित देश में भी कोरोना संक्रमन रोकने के लिए लॉकडाउन चालू है पूरे शासन वो प्रशास की यंत्रना उसे प्रात्मिकता दे कर काम कर रही है नागरीक भी साथ दे रहे है इसलिए नागरीकों का भी अभिनंदन है पर इस लॉकडाउन के काल में राज्यका एक घटक जो खेट से संबन्दित काम करता आ रहा है वो आज भी कर रहा है जो वनावशक वस्तू की पुरोठो की डोर खंडितना हो इसलिए शासन ने सबजी, फल, दूद, अन्नधान्य मार्केट सुरक्षित अंतर पर शुरू रख लेकिन बारिश और बादल के कारण यह खरेदी केंद्र बंद किये गए उसके बाद लॉकडाउं के रहते खरेदी बंद हुई जिससे किसानों का काफी नुकसान हो रहा है इसलिए ग्रुशे उत्पन बाजार समिती के संचलक मदसुदन हरने इन्होंने कपास की खरेदी श आमोने साथी रतने शिलायत आनि राज्याती नागरिक सुद्धा त्याना साथ देता है यह सर्वा प्रशास्किया आनि शास्किये इंद्रने तेमी स्वागत करतो अभिन्दम करतो परन्तु यह संपुर्ण लॉकडाउं चे पिरेड मदे एक शेती वर काम करना रा वर्ग ह आज ही शेतात काम करतो आहे पन माप्चा लॉकडाउं चा कालावधी पूर्वी 15 दिवस आनि आता सातत्याने 15 दिवस असा एक महिना पसुन चास्नाची कापुस खरीदी बंद असले ने कापुस विकावा कुट हा प्रश्ने शितकरयान समोर आहे राज्यात लिया शितकरय आज ही विस्टक के कापुस तेंचा जवर आहे तो कापुस विगाईला बादार पेठे मदे आज रुईचे भावा आहे एदर लक्षाद घेतले तर आज खुल्या बादारा मदे कापसाला 4000 ते 4000 दोंचे चाववा किम्मात मेर्न दुरापास्ता आहे अनुन शास्नाच ना मुख्य मंत्री उपमुख्य मंत्री आहे जिल्ल्या चे पालत मंत्री आमदार सुमिर्भव केदार आमदार समिर्भव कुनावार आमदार रंजी जी कामले आनि खादार रामदाजी तलस ज्यानना संगटने चा वतिना केली आहे आमची विनंतिया है कि शितकरे चा या सब्सक्राइब करते हिंगन घाट से इन बीशन न्यूस के लिए रवी एनौर करकी रिपोर्ट